पाठ पंद्रह, मुँह मांगी कीमत। किसी गाँव में माया नाम का एक बहुत धनी महिला रहती थी। उसके घर में बहुत सारे नौकर चाकर थे जो घर का सारा काम करते थे। इस कारण माया का समय व्यतीत नहीं होता था। एक दिन उसने टफी नाम का एक कुत्ता पाल लिया। अब वह अपना सारा समय टफी के साथ ही बिताती थी। वह उसे बहुत प्यार करने लगी तथा टफी भी उसके साथ रहकर बहुत खुश होता था। एक दिन माया को अपना चित्र बनवाने की सूझी। अतः उसने एक नामी चित्रकार को बुलाया और उसे चित्र बनाने के लिए कहा। कई दिनों की मेहनत के बाद जब चित्र बनकर तैयार हो गया, तब चित्रकार ने माया को फ़ोन किया और कहा, मैडम, आपका चित्र तैयार हो गया है, आप कल आकर उसे ले जाइएगा। ठीक है, मैं कल आती हूँ, माया ने उत्तर दिया। अगले दिन जब वह अपना चित्र लेने उस चित्रकार के यहाँ पहुँची तो उसका कुत्ता टफी भी उसके साथ था। चित्रकार ने चित्र माया के सामने रख दिया। माया ने अपना चित्र टफी को दिखाते हुए कहा, टफी डार्लिंग, यह देखो मेरा चित्र और जरा बताओ तो कि यह कैसा बना है। कुत्ता भला क्या बोलता। उसने चित्र देखकर अपना मुँह दूसरी तरफ़ कर लिया। यह देख माया नाराज़ हो गई और उसने चित्रकार से कहा, मुझे नहीं चाहिए यह चित्र, क्योंकि इस चित्र को देखकर मेरा टफी नहीं भौंका। इसका मतलब है कि उसे यह चित्र पसंद नहीं आया। यह सुनकर चित्रकार को बड़ी हैरानी हुई, परंतु अपनी बुद्धिमानी का परिचय देते हुए उसने तुरंत ही माया से कहा, कृपया आप थोड़ी देर के लिए बाहर बैठें, तब तक मैं इस चित्र की कमियों को दूर कर देता हूँ। उसके बाद आपका कुत्ता इस चित्र को देखकर ज़रूर भौंकेगा। यह सुनकर माया टफी को लेकर कक्ष के बाहर चली गई और बाहर बैठकर चित्र ठीक होने का इंतज़ार करने लगी। थोड़ी देर बाद चित्रकार ने माया को कक्ष के भीतर बुलाया। भीतर घुसते ही माया का कुत्ता टफी चित्र देखकर भौंकने लगा। टफी को भौंकता देखकर माया बहुत प्रसन्न हुई और चित्रकार से बोली, वाह, लगता है कि अब आपने मेरा चित्र ठीक कर दिया है। तभी तो टफी चित्र को देखकर भौंक रहा है तथा मेरे हाथ से रस्सी छुड़ा कर उसके पास जाना चाहता है। मैं यह चित्र लेना चाहती हूँ। बताइए इस चित्र की क्या कीमत है? मैं आपको मुँह मांगी कीमत दूँगी। चित्रकार ने माया से उस चित्र की अच्छी कीमत वसूल ली। माया ने भी खुशी खुशी उसे मुँह मांगे पैसे दिए।
और अपना चित्र लेकर वहाँ से चली गई। उसके जाने के बाद चित्रकार को बहुत हँसी आई, क्योंकि उसने चित्र में कुछ भी ठीक नहीं किया था, बल्कि उसके पीछे एक बड़ा सा शीशा रख दिया था, जिसमें अपनी ही तरह का दूसरा कुत्ता मालकिन के चित्र के पीछे खड़ा देख टफी भौंकने लगा। और माया की भी यही इच्छा थी कि टफी उसका चित्र देखकर भौंके, लेकिन वह नहीं जानती थी कि टफी उसका चित्र देखकर नहीं, बल्कि शीशे के अंदर दूसरे कुत्ते को देखकर भौंक रहा था। इस तरह चित्रकार ने अपनी युक्ति से बिगड़ी बात को सुधार लिया।
शब्दार्थ, धनी, अमीर, व्यतीत, बिताना, खुश, प्रसन्न, चित्र, तस्वीर, नामी, प्रसिद्ध, बुद्धिमानी, होशियारी, भीतर, अंदर, कक्ष, कमरा, शीशा, दर्पण, मुँह मांगी, मनचाही।